सद्गुरु, मैं लगातार अपने कुछ सीनियर साथी डॉक्टरों को लेकर परिशान रहता हूँ, जो बहुत ही अच्छे सर्जन हैं। सद्गुरु, दिल को ठी करने के कुछ ऐसे ओप्रेशन हैं जो बहुत कम लो कर पाते हैं, पूरी दुनिया में। मैं एक उधारन देता हूँ, मैं एक ऑप्रेशन करता हूँ जिसे पल्मनरी इंडार्ट टेरिक्टॉमी कहते हैं। उनका जीवन इतना बदल जाता है, मगर इस दुनिया में पचास से भी कम ऐसे सर्जन हैं, जो ये ओप्रेशन कर सकते हैं। इसी तरह मेरे कुछ सहीयोगी बहुत ही गिफ्टेट सर्जन्स हैं। उनकी उम्र पचास से जादा हो चुकी है। उनमें से कुछ लगातार रेटायर्मेंट की बात करते रहते हैं। खासता और पर एक सर्जन्स जो बहुत ही काबिल और गिफ्टेट सर्जन्स हैं। जो किसी भी डैमेजड वॉल्व को ठीक कर सकते हैं। वो अववाहित हैं। उनकी कोई दूसरी जमेदारी नहीं हैं। वो हर दूसरे दिन बनारस या कहीं और जाने की या रेटायर होने की बात करते रहते हैं। मैं उनसे कहता रहता हूं कि भगवान ने उन्हें रेटायर होने या ध्यान करने के लिए नहीं बनाया। उन्हें इन बिमारियों को ठीक करते रहना होगा। तो गुरु जी वो हर छे महिने में मुझे एक्स्टेंशन देते रहते हैं छे महिने बीते बीते उनका वही अलाब शुरू हो जाता है वो रेटाइर्मेंट की बात करने लगते हैं और अस्पताल में हर कोई निराश हो जाता है तो इस तरह के लोगों से हम कैसे निप्टें आप उन्हें छुटी पर एक साल के लिए मेरे पास भेज़ दीजे क्योंकि किसी को रेटाइर्मेंट की जरूरत इसलिए महसूस होती है क्योंकि उसके काम में नीरस्ता आने लगती है वो कुछ भी हो किसी और को लगता है कि ये बहुत बड़ा काम है लेकिन आपके अनुभव में ये कही न कही नीरस हो गया है या ठहराव आ गया है ठहराव एक ऐसी चीज़ है जिसे इनसान के बुद्धिय और शरीर स्विकार नहीं करते ज्यादा तर बीमारिया ठहराव के कारण होती है जीवन का ठहराव हो सकता है कि उन्हें प्रमोशन मिल रहा हो वो ज्यादा पैसे कमा रहे हो ये सब हो सकता है मगर अनुभव के स्थर पर एक ठहराव है जो मुख्य वज़य हो सकती है उन कई जटिल बीमारियों की जिसे लोग अपने शरीर में पैदा करते हैं जैसे जैसे बीमारियां जटिल होती जाती है आप और भी ज्यादा टैलेंटेट सर्जिन्स बनाने की कोशिश करते हैं हम समस्याओं को पैदा कर रहे हैं फिर उनका हल ढूडने की कोशिश कर रहे हैं जो लोग समस्याओं में पढ़ चुके हैं उन्हें समाधान की जरूरत है लेकिन लोगों को ये सिखाना बहुत जरूरी है कि वो कैसे इन समस्याओं को पैदा ना करें वरना आपको 50 की बजाए 5000 एक्सपर्ट सर्जिन्स पैदा करने होंगे जो इन लोगों का ख्याल रख सकें जो खुद ही बीमारिया पैदा कर रहे हैं मैं तो कहूंगा कि जिस सर्जिन के पास एक खास योगिता है और जिसमें जीवन भर काम किया है अगर वो अपनी खुद की प्रकृती की खोज करना चाहता है तो ये सबसे अच्छी बात होगी क्योंकि इस इनसान में जिम्मेदारी की कमी नहीं है या योगिता की अगर योगिता और जिम्मेदारी है तो आपको उनसे रोज रोज वही काम करवाकर उस संभावना को नश्ट नहीं करना चाहिए ये महतुपूर्ण है कि वो अपनी खुद की प्रकृती को खोजें जो क्यों है पता नहीं कि वो क्या खोज लेंगे आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते कि वो क्या पा सकते है मेरे ख्याल से थोड़े दिनों की छुटी अच्छी होगी वो कुछ ऐसा भी कर सकते है जिसके आपने कलपना भी न की हो मैं आपका संदेश उन तक पहुचा दूँगा सद्गुरू मुझे यकीन है कि वो एक कारिक्रम देख रहे है